दोस्तों, नए साल की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। हर इंसान का अपना अलग अलग प्रोस्पेक्टिव है। कोई तो नए साल के अंदर सेविंग करना चाहता है, कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है या कोई इंजॉयमेंट करना चाहता है। हर इंसान का अपना अलग अलग प्रोस्पेक्टिव है। लेकिन अगर आपको शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको एक डीमेट अकाउंट बनाना पड़ेगा और डीमेट अकाउंट बनाने के लिए आपको एक ब्रोकर का सहारा लेना पड़ेगा। तो भारत के अंदर लगभग पंद्रह से भी ज्यादा ब्रोकर हैं, उसमें से एक ब्रोकर है Groww App. ऐप भारत का नंबर वन एक्टिव क्लाइंट वाला एक ऐप है जिसके अंदर आप शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट इजीली कर सकते हैं और इसके अंदर अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है। इसका जो ब्रोकरेज चार्ज है वो एकदम जीरो है और इसका जो एएमसी माने एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस है वो भी जीरो है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप कैसे Groww App के अंदर अपना अकाउंट बना सकते हैं और आपको क्या-क्या चीजों की इसके अंदर जरूरत पड़ने वाली है। आपको सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपका मोबाइल नंबर जो आधार कार्ड से लिंक है, अगर आपके पास ये तीन चीजें हैं तो इजीली आपका अकाउंट इसके अंदर बन सकता है। और अकाउंट बनाना तो इसके अंदर फ्री है। दोस्तों, ज्यादा देरी करे बिना प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि इसके अंदर अकाउंट कैसे बना सकते हैं।
तो इस ऐप को आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप प्ले स्टोर से चाहो तो प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, वरना मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके भी इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे ही आप Groww App को इंस्टॉल कर लोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेना और Groww App पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप Groww App पे क्लिक करोगे तब आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपसे परमिशन मांगेगा तो आपको अलाउ और don't allow के दो ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे अलाउ को मतलब क्लिक कर देना है। अब ये आपसे बोलेगा कि आपको मतलब एक मेल आईडी डालनी है, तो आप कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक कर दोगे। जैसे आप कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करोगे आपको मल्टीपल आपकी जो मेल आईडी इसके अंदर ओपन होंगी फ़ोन के अंदर, वो आपको देखने को मिल जाएंगी। अब आपको वही मेल आईडी डालनी है जो आपको कंटिन्यूसली यूज़ करनी है इन फ्यूचर। तो आपने वो मेल आईडी डालने के बाद प्रोसीड कर दोगे। जैसे आप प्रोसीड करोगे अब आपसे जेंडर मांगेगा, मेल हो तो मेल, फीमेल हो तो फीमेल, अदर हो तो अदर। आप अपना इसमें जेंडर डाल के आगे प्रोसीड कर सकते हो। अब आपसे मैरिटल स्टेटस पूछेगा, अगर आप सिंगल हो तो सिंगल डाल सकते हो, मैरिड हो तो मैरिड डाल सकते हो। जो भी आपका मैरिटल स्टेटस है अब वो इसमें फिल आउट करके आगे की तरफ प्रोसीड कर सकते हो। अब ये लास्ट, अब आपसे पूछने वाला है ये ऑक्यूपेशन, मतलब आपका क्या ऑक्यूपेशन है। आप प्राइवेट सेक्टर से बिलोंग करते हो, पब्लिक सेक्टर से करते हो, गवर्नमेंट सर्विस है, हाउस वाइफ है, स्टूडेंट हो, आप जो भी हो, जो भी आपका ऑक्यूपेशन है वो आप इसमें फिल आउट कर सकते हैं। अगर आप फार्मर हो तो वो भी ऑप्शन आपको इसमें मिलता है, अगर आप फार्मर हो तो वो भी इसमें आप क्लिक कर सकते हो फार्मर पे, तो आप उस पर प्रोसीड कर सकते हो आगे। Then आपसे पूछने वाला है कि एनुअल इनकम आपकी क्या है, तो अप टू एक लाख, वन लाख टू फाइव लाख। जैसे जो स्टूडेंट होते हैं तो उनकी तो भाई कोई इनकम होती नहीं है, तो वो one up to one lakh पे भी क्लिक करके प्रोसीड कर सकते हैं।
देन उसके बाद इसमें पूछेगा ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट प्रेफरेंस, मतलब आपका जो ट्रेडिंग में एक्सपीरियंस है वो कितना है, एक साल, दो साल या कुछ भी नहीं है, या पाँच साल से भी ज़्यादा का है, तो वो जो आपका एक्सपीरियंस है वो आप इसमें फिल आउट कर सकते हैं। अब जैसे कोई स्टूडेंट है तो उसको तो भाई कोई एक्सपीरियंस है ही नहीं, तो वो नो एक्सपीरियंस पर क्लिक करके प्रोसीड कर सकता है। अगर आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है तो आप वन ईयर टू ईयर पे एक्सपीरियंस करके प्रोसीड कर सकते हैं। देन उस, उसके बाद आपसे पूछेगा कि detail required to finish KYC, मतलब केवाईसी फिल आउट करने के लिए आपको ये आ, मतलब डिटेल रिक्वायरमेंट है। देन आपसे पूछ रहा है मदर नेम, आपको अपनी मदर का नाम इसमें फिल आउट करना है। देन नीचे आपको फादर नेम। तो भाई इस बात का ध्यान रखना कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट में, मतलब आपके आधार कार्ड में या पैन कार्ड में जो भी आपके मदर फादर का नाम लिखा हुआ है ना, एग्जैक्ट वही नाम आपको लिखना है। ऐसा नहीं है जैसे अगर मेरा नाम जैसे अमित है, अमित चौधरी मेरा नाम है, तो मैं इसमें अमित सिंह लिख दूं या ऐसे करके आपके फादर का जो भी नाम है तो आप उसमें थोड़ा सा मतलब चेंज ना करना, जो आपके डॉक्यूमेंट में वही आपको इसमें नाम फिल आउट करना है। देन लास्ट में दोस्तों ये चीज़ आती है इसमें आपसे वेरीफाई विद बैंक, मतलब पहले क्या होता था कि अगर आपको आ, मतलब अकाउंट से लिंक करना है तो आपको मैनुअली करना पड़ता था, बट अब क्या हो गया है कि Groww App के अंदर आप मैनुअली नहीं, आप ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट मतलब जो होगा डीमेट अकाउंट वो आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो जाएगा। बस आपको क्या करना होगा कि आपको एक रुपये मतलब एक रुपये की ट्रांजेक्शन करनी पड़ेगी, तो आपका अकाउंट ऑटोमेटिकली आपके डीमेट अकाउंट से लिंक हो जाएगा। तो भाई इस बात का ध्यान रखना, आप वही लम, मतलब अकाउंट नंबर देना जो आपको लिंक कराना है, तो आप किसी और दूसरे अकाउंट मत देना, आप अपना ही अकाउंट नंबर देना। तो पेटीएम से या गूगल पे या फोन पे किसी भी किसी के भी थ्रू आप इसमें अपना जो नंबर है अकाउंट नंबर वो इसमें फिल आउट कर सकते हैं। तो इसमें send one rupees to verify पर क्लिक करने के बाद प्रोसीड करोगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुली। तो आपका बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है, मतलब आपका अकाउंट आधे से ज्यादा बनके तैयार हो चुका है। देन आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा डिजी लॉकर। तो भाई मैं बता दूं डिजी लॉकर एक गवर्नमेंट की साइट है, इस पर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आप सोचो कि यार मैं इस पर अपना आधार कार्ड भी डाल रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आ, मतलब कोई प्रॉब्लम हो इन फ्यूचर, तो ऐसा कोई बात नहीं है। डिजी लॉकर गवर्नमेंट की साइट है, बस ये है कि आ, ये Groww App के अंदर खुल के आपका Groww App में ये डॉक्यूमेंट ले रहा है, बट ये जा डिजी लॉकर मतलब गवर्नमेंट के ही अकाउंट में जा रहा है। तो आप यहाँ टिक लगा के ऑथेंटिकेटर आधार पर क्लिक कर सकते हो। देन उसके बाद एंटर आधार पर क्लिक करने के बाद आप इस पर अपना आधार नंबर फिल आउट करना। तो आधार नंबर फिल आउट करने के बाद इसमें आपको एक कैप्चा फिल करना है, जो इसमें लिखा हुआ है एम I N Z जो भी इसमें लिखा हुआ है, तो वो आपको अलग कैप्चा मिलेगा। तो इसमें आप अपना कैप्चा भरने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। तो आपको अब क्या है, आपने जो अपना आधार कार्ड इसमें डाला है ना, आपका जो नंबर लिंक है तो उस नंबर पे आपके पे ओटीपी आएगा। तो आप अपना छह डिजिट का ओटीपी इसमें फिल आउट कर देना। और दोस्तों अगर आपका ओटीपी नहीं आता है तो आप थोड़ा वेरीफाई करना, अगर नहीं आ रहा है तो आप जो आधार सेवा केंद्र होते हैं उस पर जाके अपना आधार नंबर चेंज करा सकते हो, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तब।
Then उसके बाद आपको कुछ इस, इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। कंटिन्यू करने के बाद डिजी लॉकर डॉक्यूमेंटेशन के के वाई सी, तो इस पर आपको प्रोसीड फॉर के वाई सी पर क्लिक करना है। प्रोसीड फॉर के वाई सी पर क्लिक करने के बाद आपको अपने कैमरे से वेरीफाई करना है। तो भाई ध्यान रखना कि जहां पर भी आप अपना कैमरे की वेरिफिकेशन कर रहे हो ना, वहाँ लाइट की मतलब लाइट सही तरह आ रही हो और कोई प्रॉब्लम ना हो। अंधेरे में अगर आप इसको मतलब अपनी पिक को क्लिक करोगे तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम फेस करने को मिल जाए। तो आप कैमरे पर क्लिक करना, then उसके बाद इस पर परमिशन पर क्लिक कर देना और यहाँ पर आप अपना मतलब अपना फोटो क्लिक कर देना। तो कुछ इस तरीके का जब आपको ग्रीन सिंबल सा दिखाई देगा ना, तो आप उस पर क्लिक कर देना, आपको ऑटोमेटिकली इसके अंदर आपका जो फोटो होगा वो क्लिक हो जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, प्रोसीड टू सिग्नेचर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रोसीड टू सिग्नेचर पर क्लिक करोगे तो अब आपको अपना फ़ोन थोड़ा टेढ़ा करना पड़ेगा। अब आपको अपना डिजिटल साइन मारना है, तो आप अपना थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होगा बट कोई बात नहीं, वो साइन आपका परमिट हो जाएगा। तो उस पर जैसे ही आप अपने इस पर साइन मारोगे, साइन मारने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें अब आपको नॉमिनी ऐड करना है। तो भाई मैं तो आपको यही सलाह दूंगा कि आपको इसमें अपनी नॉमिनी ऐड कर ही ले, क्योंकि भाई इसके दो कारण हैं। पहला कि देखो अब जो नए रूल्स आए हैं उसके हिसाब से आपको नॉमिनी ऐड करना कंपलसरी हो गया है किसी भी डीमेट अकाउंट के अंदर, मतलब ये नहीं ग्रो के अंदर, किसी भी डीमेट अकाउंट के अंदर आपको नॉमिनी ऐड करना ही होगा। दूसरा, अगर यार देखो कुछ भी मिसहैपनिंग होती है आपके साथ, तो अगर आपने नॉमिनी ऐड कर रखा है तो आपको मतलब आपका जो नॉमिनी होगा उसको आपका जो भी इसमें आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है उसको वो इजीली उसका फ़ायदा उठा सकता है। तो नॉमिनी ऐड इसमें जरूर करना। तो उसके लिए आपको येस प्रोसीड पर क्लिक करना है। येस प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आप जिसको भी नॉमिनी बनाना चाहते हो उसका नाम आपको इसमें फिल आउट करना है। नीचे नॉमिनी आपसे क्या रिलेशन है, मदर फादर या हस्बैंड वाइफ, जो भी एक्स वाई जेड आपका रिलेशन आपके नॉमिनी के साथ है वो इसमें आप फिल आउट करना। Then नीचे आपको नॉमिनी का date of birth fill out करना है। Then नीचे उसके नीचे आपको नॉमिनी का आधार नंबर, ये ऑप्शनल है, अगर करना चाहते हो तो कर देना, नहीं करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद भी आपका नॉमिनी इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। Then उसके बाद इसमें नीचे आएगा जो नॉमिनी का आपका एड्रेस है और आपका जो एड्रेस है वो सेम है या अदर है। अगर सेम है तो सेम पे क्लिक कर देना। अगर आपके जो नॉमिनी का एड्रेस है वो आपके आधार कार्ड से डिफर है तो आप इसमें ऐड अनदर नॉमिनी पर क्लिक करके मतलब उसका दूसरा आप आ, मतलब एड्रेस फिल आउट कर सकते हैं। Then उसके बाद फिनिश नॉमिनी पे जाओगे। Then उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप आ, किसी बैंक अकाउंट में जाओगे तो आप फॉर्म भर के उसमें अपना अकाउंट भरते हो, तो कुछ इस तरीके का डिजिटल फॉर्मेट में आपका Account Opening का फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इस पर आप अपना साइन नाउ पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब आप एनएसडीएल की साइट पे चले जाओगे।
जैसे ही आप एनएसडीएल की साइट पे जाओगे तो अब आपको इसमें अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। छह डिजिट का ओटीपी आपके अकाउंट में फिर से मतलब सेकंड टाइम आएगा। उसके बाद छह डिजिट का ओटीपी फिल आउट कर देना, वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट साइन सक्सेसफुली का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट साइन सक्सेसफुली का क्लिक कर देना। उसके बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, कॉन्ग्रेचुलेसन, फिर आपका नाम आएगा, जिस नाम से आपने इसमें अपना अकाउंट बनाया है वो नाम आपको इसमें देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको लिखा हुआ आ जाएगा कि आपका अकाउंट 48 से बहत्तर घंटे के अंदर एक्टिवेट हो जाएगा और जीमेल आईडी जो आपने जीमेल आईडी इसके अंदर दे रखी है उस पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि हाँ आपका अकाउंट बन के रेडी हो चुका है। तो इतना आसान इसके अंदर अपना अकाउंट बनाना दोस्तों।
दोस्तों अगर आपको अकाउंट बनाने से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं आपकी जरूर सॉल्यूशन करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ऐसे ही वैल्यूएबल कंटेंट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।